पढ़ रहे हैं class 11 की ncert पाठ्यक्रम पर आधारित गणित की पुस्तक का अध्याय नंबर 10, जिसका भाग नंबर 6 हम पढ़ने वाले हैं। बच्चों जस्ट पिछले वाले वीडियो में मैंने तुम्हें 10.2 प्रश्नमाला में जो भी कॉन्सेप्ट काम आने वाले सारे तुम्हारे पाठ्यपुस्तक के उदाहरण के साथ बेहतरीन तरीके से समझा दिए। आशा करता हूँ आपने उनकी प्रैक्टिस कर ली और अब जो हम प्रश्न करने वाले हैं उनकी आपने पहले प्रैक्टिस कर ली। यदि किसी बालक या बालिका ने इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस नहीं की तो बच्चों आपको वीडियो देखने का कोई सेंस नहीं है। आप पहले ट्राई करें ताकि आप जो गलतियां करोगे उनको आप वीडियो देखकर सुधार कर सको। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर एक, बच्चों एक से आठ तक क्वेश्चन रेखा का समीकरण ज्ञात करवाना चाह रहा है जो दिए गए प्रतिबंधों को संतुष्ट करता है। पहला प्रतिबंध यानी कि पहला क्वेश्चन क्या कर रहा है, एक्स और वाई अक्षों के अक्षों के समीकरण ज्ञात करो। बच्चों एक्स अक्ष का समीकरण ज्ञात करना है, वाई अक्ष का समीकरण ज्ञात करना है, बहुत आसान है। सारी बातें मैंने समझा दी, जो मैंने समझा दी उनके अंदर से ही बातें होंगी, कोई अलग बात बिल्कुल नहीं करूंगा। सबसे पहले एक्स अक्ष का यदि हमें समीकरण निकालना है तो बच्चों एक्स अक्ष पर वाई क्या होता है, जीरो। बोलो हाँ है ना। एक्स अक्ष पर वाई क्या होता है बच्चों, जीरो। तो इसका समीकरण बन गया वाई बराबर जीरो, खत्म। वाई अक्ष का समीकरण हमें पता है वाई अक्ष पर एक्स हमेशा जीरो होता है, तो इसका समीकरण बन गया एक्स बराबर जीरो। अब ये आपको इतना सा नहीं, नहीं लिखना, जो मैंने समझा है सारी बातें आपको लिखनी है। यानी कि कोई भी न्यूमेरिकल स्टेप करने से पहले मैं कुछ भी बोल रहा हूं जिससे आपको समझ में आ रहा है वो आपको लिखते हुए एग्जामिनर को भी समझाना पड़ेगा, क्योंकि हम जानते हैं वाई अक्ष पर एक्स हमेशा जीरो होता है, एक्स अक्ष पर वाई हमेशा जीरो होता है, इसलिए एक्स अक्ष का समीकरण वाई बराबर जीरो, वाई अक्ष का समीकरण एक्स बराबर जीरो। लैंग्वेज आप इस तरह से भी लिख सकते हैं, ठीक है। आगे m का मान एक बटा दो दे दिया और बिंदु हमारे को दे दिया माइनस चार कॉमा तीन। अब तो कर ही लोगे, तुम्हें पता है इक्वेशन क्या होती है, y माइनस वाई वन कर लिया ना भाई, ऐसे बहुत सारे प्रश्न हमने, y minus y one m x minus x one, इस दो को उधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो दो वाई माइनस का छह बराबर एक्स प्लस चार, सारी जनता एक तरफ ले आओ, एक्स माइनस टू वाई, छह इधर आके प्लस का हो जाएगा दस बराबर जीरो। अगर आपको आंसर चेक करना है तो उस पॉइंट को वापस उसमें रख के देख लो, सेटिस्फाई करेगा, क्योंकि यदि कोई लाइन, कोई रेखा किसी बिंदु से गुजर रही है तो उस पॉइंट को उसमें रखने पर सेटिस्फाई भी हंड्रेड परसेंट करेगा। माइनस चार रखो, एक्स की जगह रख दिया, तीन की वाई की जगह दो रखो, तीन दूनी छः, माइनस का छः और माइनस का चार, माइनस का दस प्लस दस जीरो सेटिस्फाई कर रहा है। बढ़ते हैं आगे, लैंग्वेज आप इस तरह से लिखना ना बच्चों, ये हैंड टू हैंड में रुकता नहीं हूँ यहाँ पे, है ना, क्योंकि समझा तो मैंने दिया ही, फटाफट से वीडियो पॉज कर लिया करो यहाँ पे, सब कुछ पूरा कंट्रोल तुम्हारे हाथ में है। बिंदु जीरो जीरो से जाने वाली तथा ढाल एम वाली, यानी कि मूल बिंदु से पास हो रही है, तो y minus y one m x minus x one, ठीक है, तो y बराबर एम एक्स, खत्म, कुछ करना ही नहीं है, बहुत आसान है। आ जाओ बढ़ो आगे। बिंदु दो कोमा दो रूट तीन से जाने वाली तथा एक्स अक्ष से पिचहत्तर डिग्री के कोण पर झुकी हुई है ना, तो बोले एम, बच्चों एम यानी कि टेन सेवेंटी फाइव। अब बच्चों मैंने तीसरे अध्याय में तुम्हें वैल्यूज सारी याद कराई थी, टेबल याद कराई थी, पंद्रह डिग्री वाली, साढ़े बाईस डिग्री वाली करवाई थी ना। तो बच्चों साइन पंद्रह क्या होता है, रूट तीन माइनस एक बटा दो अंडर रूट दो। कोस पंद्रह कितना होता है? रूट तीन प्लस एक बटा दो अंडर रूट दो। टेन पंद्रह कितना होता है? दोनों को डिवाइड करेंगे सर, अंडर रूट तीन माइनस एक बटा अंडर रूट तीन प्लस एक, यानी कि टू माइनस रूट थ्री संयुग्मी से गुणा व भाग करने के बाद। तो टेन पंद्रह हो गया two minus root three, cot पंद्रह हो गया टू प्लस रूट थ्री, है ना। तो टेन पिचहत्तर बराबर कॉट पंद्रह यानी कि टू प्लस रूट थ्री। सोचने की बात नहीं है, ये सारी बातें, सारा ज्ञान पहले मैंने दे दिया। तो equation y minus y one m x minus x one, ये लीजिए बच्चों। अब कैलकुलेशन तुम कर लो आराम से, इसको जचा लो, सही कर लेना कैलकुलेशन, सबको एक तरफ ले जाना, कर लोगे ना अब तो? और अब तो कर लो कैलकुलेशन है, यहाँ से और टीप सकते हो आप, है ना। एम का मान वही टू प्लस रूट थ्री, ये कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई डिवाइड करने के बाद टू प्लस रूट थ्री आएगा बच्चों, है ना। हमने डायरेक्ट वैल्यू रख दी, कैलकुलेशन कर लेना, मैच करवा लेना, सब कुछ आप पे निर्भर करेगा। अब आगे बढ़ते हैं, इसमें दो मेथड गिवन है बच्चों। रेखा का एक्स अक्ष से झुकाव पिचहत्तर डिग्री, एम बराबर टेन पिचहत्तर, टेन पिचहत्तर का मान निकाल लिया, कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई डिवाइड करके देख लो, ये कहाँ पे आ गया टू प्लस रूट थ्री पे। एक्स वन वाई वन से जाने वाली तथा एम ढाल वाली रेखा का समीकरण डन, आ गया ना समझ में? पर मैथमेटिक्स के बच्चों तो अब ये तो तुम खुद कर लेना। आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों इसी के साथ आगे बढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है, ये वाला वीडियो समाप्त होता है। अगले वीडियो में अगले प्रश्नों के साथ मिलेंगे, लेकिन उससे पहले आप सभी इनको ढंग से ट्राई करें बच्चों। जहाँ पे समझाने वाली बात है, मैं एक एक बात को तुम्हें ढंग से समझा रहा हूँ। अब जो इसमें मैंने तुम्हें यहाँ तक समझाया ना, ये मोर देन इनफ है। इसके बाद तुम खुद करो, कैलकुलेशन ही तो करनी है, बहुत आसान है। अब तुम्हें लग रहा होगा कि सर आपने टेन पिचहत्तर की वैल्यू इस तरह से नहीं बताई, आप इस तरह से भी कर सकते हो टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला लगा के, लेकिन जरूरत नहीं ना, मैंने तुम्हें ढंग से समझा रखा है बच्चों, ध्यान से देखो। साइन पंद्रह अंडर रूट तीन माइनस एक बटा दो अंडर रूट दो सिखा दिया मैंने तीसरे अध्याय में। अब वापस मैं तुम्हें इनका डेरिवेशन सिखाऊं तो बच्चों फिर तुम बेवकूफ़ हो, तुम पढ़ाई ढंग से नहीं कर रहे हो। कोस पंद्रह रूट तीन प्लस एक बटा दो अंडर रूट दो, टेन पंद्रह दोनों को डिवाइड करोगे अंडर रूट तीन माइनस एक बटा अंडर रूट तीन प्लस एक, संयुग्मी से गुणा भाग करने पर आएगा टू माइनस रूट थ्री और कॉट पंद्रह बच्चों कितना आ जाएगा two plus root three. Tan पिचहत्तर को तुम कॉट पंद्रह में कन्वर्ट करके इक्वेशन में रख दो, कैलकुलेशन कर लो, सारी जनता को एक तरफ ले जाओ, बराबर में जीरो कर देना, अभिष्ट समीकरण प्राप्त हो जाएगा। इसी के साथ ये वाले प्रश्न समाप्त होते हैं। अगले वीडियो में अगले प्रश्नों के साथ मिलेंगे, लेकिन आप सभी पहले यहाँ तक का कंप्लीट कर लें और आगे भी एक बार ट्राई कर लें। धन्यवाद।